नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको कोटक महिंद्रा बैंक के एट डबल वन अकाउंट के बारे में। जी हाँ, कि कोटक महिंद्रा बैंक में एट डबल वन वाला अकाउंट जो है कैसे खोलेंगे, कोटक बैंक मे फ्री मे सेविंग्स अकाउंट ऑनलाइन कैसे खोले, how to open Kotak eight double one account. तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले बता दो, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियो लाऊं उनका नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तो कोटक बैंक में अकाउंट ओपन करने, करने के लिए सबसे पहले आपको एक लिंक ओपन करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या गूगल से भी आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं। कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको आपका नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देना है। तो जैसे ही आप, अ, वहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आपका जो मोबाइल नंबर जो आपने एंटर किया हुआ है उस नंबर पे एक ओटीपी जनरेट हो जाएगा। ये वेरीफाई करने के लिए कि ये मोबाइल जो है आपका है कि नहीं है। और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर ओटीपी एंटर कर देना है, फिर करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करते ही कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक इंफॉर्मेशन है, do you agree to voluntary use of Aadhaar details to open an account. तो अकाउंट में अकाउंट ओपन करने के लिए आपके आधार रिकॉर्ड का, आधार को यूज़ करने के लिए आपका परमिशन मांग रहा है, तो उसे यहाँ पे यस और नो ऑप्शन है, आपको यस कर देना है और फिर आगे बढ़ जाना है। फिर यहाँ पे आपसे मांगा जाएगा पैन नंबर और आधार नंबर, ये दोनों आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करके फिर नेक्स्ट करना है। और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आ गया आपको आधार से ई के वाई सी करने से पहले, इसको पढ़ लेना है, फिर करना है कंटिन्यू। अब यहाँ पे आपके जो आधार के साथ जो मोबाइल नंबर अटैच है, लिंक है, उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जनरेट होगा। मतलब आधार लिंक मोबाइल नंबर पे जो मोबाइल नंबर आपने एंटर किया हुआ है उस पे नहीं, आपसे के आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक है ये उस नंबर पे ओटीपी जनरेट करेगा। आपको यहाँ पे वो ओटीपी फिर से एंटर कर देना है और फिर करना है कंटिन्यू। ठीक है, अब यहाँ से आधार के, अ, रिकॉर्ड के हिसाब से आपका जो एड्रेस यहाँ पे ले लेगा, फिर आपको कंटिन्यू करना है और फिर आप चले जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। इस पेज पे आपकी प्रोफाइल यहाँ पे सेट करने को कहेगा आपका, तो आपको प्रोफाइल सेट कर देना है, जो भी टोटल रिकॉर्ड है आपको वो एंटर कर देना है। यहाँ पे फिर करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू कर देने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन है, एक नॉमिनी को आप यस भी कर सकते हैं और नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। और नॉमिनी ऐड करने के लिए ध्यान रखें कि नॉमिनी का डीओबी आपको ऐड करना है, एड्रेस आपका सेम एड्रेस है तो आपको चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है, एड्रेस अलग है तो आपको टाइप करना है। ठीक है, नॉमिनी ऐड करने के बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है आपके पास टैक्स पेयर। ठीक है, कि आप इंडियन टैक्स पेयर है कि नहीं है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। फिर टर्म्स एंड कंडीशन पे एग्री करना है और फिर क्लिक करना है कंटिन्यू।
ठीक है, अब ये जो प्रोफाइल है आपका ये पूरा यहाँ पे आपको दिख रहा है। ठीक है, आपने जो नॉमिनी ऐड करी, जो आपने एड्रेस दिया, जो आपने टैक्स पेइंग का डिटेल्स दिया, वो सारे यहाँ पे आ गया। अब फिर डिक्लेरेशन आ गया, तीन पार्ट में डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन को तीनों को पढ़ लेना है, चेक करना है और फिर करना है कंटिन्यू। इसके बाद अब ये जो अकाउंट है, अकाउंट ओपन कर लिए के, करने के बाद आपको फुल केवाईसी करना है। ठीक है, इसमें क्या होगा, एक कंपनी का बंदा आपके जो भी आपने एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर रखा है उस एड्रेस पे आएगा और आपका फुल केवाईसी करेगा, जिससे आपकी लिमिट ट्रांजैक्शन की जो लिमिट है वो सारी बढ़ जाएंगी, आपको फैसिलिटी कुछ ज़्यादा मिलेगी। तो ये जो है ये मेजर सिटीज़ में अवेलेबल है। मैं जिस एड्रेस पर रहता हूँ वहाँ पे ये फैसिलिटी नहीं है, तो यहाँ पे खासी दिक्कत आपको आने वाली है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको एड्रेस जो है सेम आपका जो है वही रहने देना है, सिर्फ पिन नंबर चेंज करके आपको बड़े शहर का पिन नंबर, आपके मेन सिटी का पिन नंबर वहाँ पे एंटर कर देना है। ठीक है, ये देखिए मैंने पिन कोड चेंज कर दिया, एड्रेस पूरा सेम रहने दिया। उसके बाद करते हैं फिर नेक्स्ट। ठीक है, फिर would you like to know your credit score, चलिए यस। अब यहाँ पे बैंकिंग, नेट बैंकिंग का पासवर्ड जो है सेट करने को कहेगा, minimum eight character, at least two non alphabet characters. ठीक है, देन कंफर्म पासवर्ड, उसके बाद कंटिन्यू। फिर मोबाइल बैंकिंग के लिए पिन यूज़ करने को कहेगा। ये पिन आपको चार लेटर का नहीं छः लेटर का एंटर करना है यहाँ पे, और ध्यान रखना है कि एक सीरीज नहीं करना है, one two three four five six ऐसा नहीं करना है, one one two two three three four five ऐसा ऐसा भी आप नहीं कर सकते। पासवर्ड टाइप का एक नंबर आपको यहाँ पे सेट करना है, देन कंटिन्यू। अब यहाँ पे लिख रहा है would you like to use the same PIN for your virtual debit card, तो मैं यहाँ पे यस कर दे रहा हूँ। यही पिन जो है मैं डेबिट कार्ड के लिए रखता हूँ। अब यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट जो है यहाँ पे ओपन हो गया। यहाँ पे अकाउंट की सारी डिटेल्स मेरी आ गई हैं और नीचे जो है यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मेरा आप देख पा रहे हैं। ठीक है, तो सिंपल सा प्रोसेस है जहाँ से आप अकाउंट ओपन कर पाएंगे। अब ये वर्चुअल डेबिट कार्ड को फिजिकल डेबिट कार्ड में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे 199 का ईयरली पेमेंट है, जो अभी मैं अगर पेमेंट कर दूं तो ये फिजिकल डेबिट कार्ड जो है मेरे एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा। ठीक है, तो यही रहा ओवरऑल प्रोसेस कोटक महिंद्रा के eight double one account open करने का, जहां पे आप घर बैठे ऑनलाइन ये अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए हैव नाइस डे, जय हिंद, जय भारत।